हेलो एवरीबॉडी, चलिए हम इस वीडियो में क्लास नाइन्थ मैथ के एक्सरसाइज 3.3 के सभी क्वेश्चन के solution एक एक करके देखते हैं। इसके पहले मैं एक्सरसाइज 3.1 और 3.2 के सभी क्वेश्चन का solution डाल चुका हूं। स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.3 के सभी क्वेश्चन के solution के साथ। पहला क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए, in which quadrant और ऑन which axis. आपको बताना है कि किस quadrant पे या फिर किस एक्सिस पे do each of the point, जो ये पॉइंट दिए हुए हैं ये लाई करेंगे, आपको ये बताना है। Verify your answer by locating them on Cartesian plane. आपको वेरीफाई करना है इसको Cartesian plane पे बनाते हुए। देखो Cartesian plane एक बना देते हैं, ये जो वर्टिकल लाइन है और ये हॉरिजेंटल लाइन है। देखो इसको क्या बोलते हैं, एक्स एक्सिस बोलते हैं। जो ऊपर से नीचे आती है उसको क्या बोलते हैं, वाई एक्सिस बोलते हैं। देखिए ये हम पार्ट डिवाइड कर दे, इस पॉइंट को क्या बोलते हैं, ओरिजिन जीरो जीरो होता है ये, तो ये वाले को वन कर दो, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। ऊपर क्या होता है प्लस वाला वन, ये टू, प्लस में होते हैं थ्री, फिर ये फोर, ये फाइव। नीचे वाला बना दीजिए minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. इस साइड देखिए क्या होता है, minus one, minus two, minus three, minus four और माइनस फाइव, ये होती है। देखिए इसके बाद हमको पॉइंट इसके बताना है कि कौन कहाँ पे होता है। देखिए किसको बताना है, एक एक करके चालू करते हैं। माइनस टू और फोर दिया हुआ है, माइनस टू और फोर पहले ड्रॉ कीजिए यहाँ पे एक्स पे, ये वाला क्या होता है, पहला वाला एक्स होता है, दूसरा वाला वाई होता है। तो एक्स पे क्या, एक्स पे माइनस फोर और वाई पे क्या, वाई पे आपका फोर, मतलब यहां पे आएगा। ये वाली पॉइंट क्या होगी, माइनस टू और फोर। तो बोल रहा है कि आपको बताइए, देखिए ये फर्स्ट quadrant होता है, ये सेकेंड quadrant होता है, ये तीसरा होता है और ये चौथा होता है। तो देखिए, और ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। पूछ रहा है कि किस quadrant में है, माइनस फोर और माइनस टू और फोर किस quadrant में है, तो इसका आंसर हो जाएगा सेकेंड quadrant में है, quadrant नंबर सेकेंड में है। नेक्स्ट देखिए क्या है, थ्री और माइनस वन, थ्री और माइनस वन किस में है, देखिए थ्री ड्रॉ कीजिए एक्स एक्सिस पे थ्री और वाई एक्सिस पे माइनस वन, मतलब कहां पे आ जाएगा, आपका ये यहाँ पे आ जाएगा थ्री और माइनस वन। तो थ्री और माइनस वन किस quadrant में है, देख रहे हैं ये कौन सा quadrant है, फोर, फोर्थ quadrant है। तो आपका क्या आ जाएगा, फोर्थ quadrant आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए माइनस वन और जीरो, क्या हो जाएगा, माइनस वन और जीरो। एक्स एक्सिस पे क्या है, माइनस वन और वाई एक्सिस पे जीरो, मतलब ये यहाँ पे आएगा। ये देखिए लाइन पे आ रही है, किस लाइन पे आ रही है, एक्स एक्सिस पे आ रही है। देखिए एक्स पे माइनस वन है और जीरो है ना, तो ये किस लाइन पे आ रही है, जो ये माइनस वन और जीरो जो है यह एक्स एक्सिस पे आ रही है। किस पे एक्स आ रही है, एक्स एक्सिस पे ये नेगेटिव साइड जा रही है। तो आपको बस बताना है कि कौन से ऑन which axis आ रही है ना, तो एक्स एक्सिस। आप इसको बता सकते हैं कि नेगेटिव साइड जा रही है, एक्स एक्सिस में नेगेटिव साइड है। फिर देखिए नेक्स्ट देखिए इसमें क्या है, वन और टू, वन और टू देखिए, वन और टू ड्रॉ कीजिए, पहले बताना भी है, एक्स एक्सिस का वन और वाई एक्सिस का टू यहाँ पे आएगा, इसकी कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगी, वन और टू। तो ये कहाँ जा रहा है, ये फर्स्ट quadrant में जा रहा है। फिर आ, इसमें देखिए लास्ट है माइनस थ्री और minus five, minus three, minus three और माइनस फाइव देखिए कहाँ है, minus three, minus three x axis पे यहाँ पे है और वाई एक्सिस पे कहाँ है, वाई एक्सिस पे ये माइनस फाइव है। इसकी कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगी, माइनस थ्री और माइनस फाइव। माइनस और थ्री और माइनस फोर फाइव किस quadrant में है, ये जो है थर्ड quadrant में है। क्या हो जाएगा, थर्ड quadrant इसका आंसर हो जाएगा। चेकअप कीजिए, फर्स्ट माइनस टू और फोर जो है ये सेकेंड quadrant में है, फिर थ्री और माइनस वन जो है आपका ये फोर्थ quadrant में है, माइनस वन और जीरो जो है एक्स एक्सिस के नेगेटिव साइड में है, फिर वन और टू जो है ये फर्स्ट quadrant में है, और माइनस थ्री और यहाँ पे देखिए माइनस थ्री और माइनस फाइव है, ये कहाँ पे है, माइनस थ्री और माइनस फाइव जो है आपका यहाँ पे थर्ड quadrant में है। ये था इस क्वेश्चन का आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। आप इसमें जब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो देखिए क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ये प्लॉट द, यहाँ पे है ये plot the point X Y given in the following table on the plane. आपको प्लेन पे ड्रॉ करना है, choose suitable unit of distance on the axis. Plane पे ड्रॉ करना है और इस पे यूनिट डिस्टेंस आपको चूज करना है। मतलब क्या, आपको Cartesian plane बनाना है, ऐसे एक्स वाई, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, और इस पे ये ड्रॉ करना है। चलिए ड्रॉ करते हैं हम इसको प्लेन पे। देखिए एक सादे पेज पे लेते हैं हम, यहाँ पे क्या ड्रॉ करेंगे, एक ड्रॉ कीजिए यहाँ पे वाई एक्सिस, क्या है ये, ये आपका वाई एक्सिस, और एक ड्रॉ कीजिए आप यहाँ पे एक्स axis. सिचुएशन को देख, डाटा को देखते हुए ऐसे बनाएंगे। ये क्या है, एक्स एक्सिस है। अब देखिए नेमिंग कर दीजिए पहले। ये वाला पॉइंट क्या है, इसको ओरिजिन ओ मान लो। ये क्या हो जाएगा वन, ये क्या हो जाएगा टू। देखो इसको मैं रेड पेन से कर दे रहा हूं, रेड इंक से, वन टू, फिर ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स। नीचे आइए, नीचे आपका माइनस वन। देखो ये छोटा इसलिए लिया हूं ना क्योंकि जो डाटा दिया हुआ है वो इसमें कम दिया हुआ है। अभी जब फिलअप करेंगे तो देखेंगे माइनस वन, ये माइनस टू, फिर ये माइनस थ्री, फिर ये माइनस फोर, ये माइनस फाइव, ये माइनस सिक्स और ये माइनस सेवन, ऐसा है। फिर ऊपर देखिए क्या है, ऊपर है ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, फिर यहाँ पे फाइव, यहाँ पे आप लिख लीजिए सिक्स, यहाँ पे आप सेवन, यहाँ पे आप एट, यहाँ पे आप नाइन। अब चलिए हम एक एक करके एक एक कोऑर्डिनेट को इसमें डिनोट करते हैं। फर्स्ट देखिए क्या है, x अगर माइनस टू हो तो क्या होना चाहिए, y जो है एट होना चाहिए। देखिए आप इसमें कहाँ देखेंगे, x जो है माइनस टू और y क्या होना चाहिए, एट होना चाहिए। आपका ये माइनस टू है ना, माइनस टू, माइनस टू और एट मतलब यहाँ पे आएगा, तो इसकी कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगी, माइनस टू और एट हो जाएगी। फिर देखिए सेकेंड, x की वैल्यू माइनस वन और y की वैल्यू वन, तो x की वैल्यू माइनस वन और, और y की वैल्यू, देखो x की वैल्यू माइनस वन और y की वैल्यू सेवन थी, x की वैल्यू माइनस वन ये हो गया और y की वैल्यू सेवन, मतलब ये यहाँ पे आ जाएगी। इसका कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, माइनस वन और सेवन हो जाएगा। फिर देखिए जीरो और minus one point two five, zero कहाँ है, x की वैल्यू जीरो ये है और y की वैल्यू माइनस वन पॉइंट, माइनस देखिए वन पॉइंट टू फाइव है ना, तो ये यहाँ पे आएगा आधे से आधा में, तो ये क्या हो जाएगी, ये पॉइंट आपकी हो जाएगी जीरो और minus one point two five है। नेक्स्ट देखिए इसमें क्या है, वन और थ्री, एक्स की वैल्यू वन और y की वैल्यू थ्री, एक्स की वैल्यू वन ये है और एक्स वाई की वैल्यू थ्री है, तो इसकी क्या हो जाएगी, वन और थ्री हो जाएगा। फिर देखिए थ्री और माइनस वन, एक्स की वैल्यू थ्री और y की वैल्यू माइनस वन, एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी, x की वैल्यू है थ्री और y की वैल्यू है माइनस वन, मतलब ये यहाँ पे हो जाएगा। इसको दूसरे कलर से करते रहें, अच्छे समझ में आएगा आपको।
देखिए इसकी वैल्यू क्या है, यहाँ पे ये वाली जो है x की वैल्यू थ्री और y की वैल्यू देखिए है ना, x की वैल्यू थ्री और y की वैल्यू माइनस वन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री और माइनस वन। यही जो है इस कोऑर्डिनेट कार्टेशियन सिस्टम पे जो भी कोऑर्डिनेट दिया था उसको मैं ग्राफ पे डिनोट कर दिया हूँ, यही इसका आंसर है। आप ग्राफ पेपर पे करेंगे तो अच्छे से दिखेगा। ये था इस एक्सरसाइज का सभी क्वेश्चन के सॉल्यूशन। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, थैंक यू।